हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग बेटा, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल skosalia education में। और आज हम कर रहे हैं बेटा हमारी फोर्थ क्लास की ईवीएस का ग्यारहवां चैप्टर मुगल गार्डन की सैर। तो इसकी दो वीडियो हम और बना चुके हैं, अब कर रहे हैं उससे आगे का पोर्शन। तो बेटा इससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन अवश्य ही प्रेस कर लेना। शुरू करते हैं।
सजे जानवर फूलों से। विभिन्न उत्सवों पर लोग गाय, बछड़े, ऊंट आदि जानवरों के शरीर पर गेरू द्वारा फूलों के डिजाइन बनाते हैं, बनाते हैं ना। भेड़ बकरियों की पहचान के लिए गडरिये उनके शरीर पर विशेष रंगों के फूलों का डिजाइन बनाते हैं ताकि वो किसी के साथ मिल ना जाए, दूसरे गडरिये की जो भेड़ें हैं उनसे ना मिल जाएं, इसलिए उनके शरीर पर वो अलग से विशेष प्रकार के फूल बना देते हैं ताकि उनको पहचान होती है। ठीक है, अपने माता-पिता या अध्यापक से पता करो कि अन्य किन कामों में फूलों का प्रयोग किया जाता है। किन कामों से बेटा? भगवान की पूजा की जाती है, पूजा के लिए, शादियों में, मेहमानों को गुलदस्ता भेंट करने में, या फिर सजावट के लिए, इन सब कामों में फूलों की हमें आवश्यकता होती है। अब नीचे चित्र दे रखे हैं, इन चित्र को देख के तुम बताओगे कि इसमें कौन सा काम हो रहा है फूलों से। सब कहीं फूल ही फूल दिख रहे तुम्हें, है ना। तो पहले क्या है, मालाएं बनी हुई है ना फूलों की, तो माला बनाने में। और ये क्या है, फूलों की रंगोली बना रखी है। रंगोली कब बनाते हो? होली पे बनाते हैं ना? नहीं, होली पे नहीं बनाते, दिवाली पे बनाते। दिवाली पे रंगोली बनाते हैं ना, तो यहाँ पे ये रंगोली बनाई हुई है। रंगोली बनाने में फूलों का गुलदस्ता है, तो ये गुलदस्ता बनाने में किसी को हमें भेंट करना है तो गुलदस्ता भेंट करते हैं। घर की सजावट में तोरण वगैरह बना रखे हैं ना, और कार सजाने में, शादी ब्याह होता है तो इस तरह से गाड़ियाँ सजाते हैं। और यहाँ पे ये भगवान की पूजा में भगवान पे माला चढ़ा रखी है, फूल चढ़ा रखे हैं इस तरह से। ठीक है बेटा, आओ ये भी करें। तो बेटा आज इसमें हम गुलकंद बनाना सीखेंगे कि कैसे गुलकंद बनाते हैं। गुलाब के फूलों की कुछ पंखुड़ियाँ लो, पंखुड़ियों को साफ पानी से अच्छी तरह धो लो। कांच के एक बर्तन में थोड़ी सी चीनी और पंखुड़ियाँ डालो और इसका ढक्कन बंद कर दो। इसे आठ दस दिन तक धूप में रखो, बस बन गया गुलकंद। ऐसे ही तुम्हारा गुलकंद बन जाता है।
ठीक है, बहुत आसान है ना ये तो। किसी पौधे पर लगी कली व फूल को देखो और निम्नलिखित आधार पर उसकी तुलना करो। अब पौधे पे कोई तो फूल पूरा तैयार भी हो रहा होगा, कोई कली भी होगी, तो दोनों को एक साथ देखना है, कली भी और फूल को भी, और फिर उनकी तुलना करनी है। तो एक तो उनका आकार, तो कली का रंग कैसा होगा, हरा होगा, और फूल लाल भी हो सकता है, पीला भी हो सकता है, ऑरेंज भी हो सकता है। ये देखोगे तब तुम यहाँ पे लिखोगे। आकार कली का कैसा होता है, फूल का, कली का आकार तो छोटा होगा है ना, और फूल थोड़ा बड़ा भी हो सकता है, या हो सकता है फूल छोटा सा भी हो। खुशबू कली में नहीं आती, फूल में खुशबू आती है। क्या पंखुड़ियों को गिन सकते हैं? तो ये जब फूल देखोगे तब पता चलेगा। कली की तो पंखुड़ी कैसे गिनेंगे, हम फूल की पंखुड़ी गिन सकते हैं, वो भी फूल के ऊपर डिपेंड करता है, फूल देखोगे तब पता चलेगा। क्या इस पर तितली या पक्षी बैठते हैं? तो तितली तो बेटा सभी पे ही आती है, फूल पे ज़्यादा भंवरे और दूसरे पक्षी भी आकर बैठ जाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखो हमें कागज़ का एक फूल बनाना है, जैसे जैसे इसमें बताया हुआ है ऐसे ही अपने कागज़ को मोड़ लेंगे और इस तरह का फूल हम तैयार करेंगे। आगे है, फूलों के बारे में कोई गीत या कविता चार्ट पर लिखकर कक्षा में लगाओ। तो कोई भी कविता फूल पर लिख के और उसको अपनी क्लास में लगाना है, जब स्कूल जाएंगे तब लगाना है, अभी लिख के रख लेना। अब दी गई वर्ग पहेली को पूरा करना। ये जो वर्ग पहेली है जिसमें मैंने लिख रखे हैं, क्योंकि मैं साथ-साथ लिखती तो ज़्यादा समय लगता, इसलिए मैंने लिख दिए हैं, वरना इस पहेली को तुम्हारी में ये खाली मिलेगा, ये तुम्हें भरना है। किस तरह से, हमारा राष्ट्रीय फूल है, राष्ट्रीय फूल कौन सा है? कमल। और ये कितने नंबर पे है? एक। तो एक इधर से है, क म ल, मैंने लिख रखा है। अगला है, इसके फूलों की सब्जी बनती है। कौन से फूल की सब्जी बनती है? दूसरे नंबर पे है, दूसरे नंबर के चार बॉक्स हैं। कचनार या सहजना भी लिख सकते हैं हम यहाँ पे, सहजने के फूलों की भी बनती है ना, तो यहाँ सहजना भी लिख सकते हैं। इसके रंगीन पंखुड़ियों से इत्र बनाया जाता है। किसकी रंगीन पंखुड़ियों से? गुड़हल, गुड़हल से बनता है ना, या गुलाब से। लेकिन गुलाब जब लिखेंगे तो तीन ही बॉक्स भरेंगे और यहाँ पे हमें भरना है चार बॉक्स, तो यहाँ पे गुड़हल ही लिखेंगे हम। इसके फूलों से रंग बनाया जाता है, रंग गुलदाउदी। हमारे पाठ में आया ना कि जीनिया और गुलदाउदी से रंग बनाए जाते हैं, तो यहाँ पे पांच बॉक्स हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो पांचों में तो पांच जो अक्षर हैं वो इस गुलदाउदी में आते हैं, इसलिए हमने गुलदाउदी ही लिखा है।
अगला है, इसका मुंह सूरज की तरफ रहता है। कौन से बताए थे? गेंदा और सूरजमुखी कहा था ना, तो यहाँ पे पांच बॉक्स हैं, पांचों बॉक्स में लिखना है, इसलिए यहाँ पे हमने लिखा है सूरजमुखी। ठीक है, इसी के साथ बेटा अपनी ये वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं और इसके साथ अपना लेसन भी कंप्लीट हो जाता है। तो सभी वीडियोज़ को देख के लेसन को कंप्लीट कर लेना, अच्छे से लर्न कर लेना, और कोई चीज़ अगर आपको समझ में नहीं आई हो तो कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ लेना, आंसर मिल जाएगा आपको। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.